C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का तीसरा पाठ, paani re paani. paani, मुँह धोऊँगा paani से, मुन्ना कहता नानी से। प्यासे paani पीते हैं, paani से सब जीते हैं। जाने कब से paani है, कितनी बड़ी कहानी है। कहीं ओस है barf कहीं, paani ही क्या bhaap नहीं। सब रूपों में paani है, कहती ऐसा नानी है। nadiyan बहती कल कल कल, jharne गाते छल छल छल। तालों में लहराता jal, कुओं में आता निर्मल। धरती पर जीवन लाया, खेत सींच कर लहराया। पर जब बाढ़ें लाता है, भारी आफत ढाता है। ये kavita लिखी श्री प्रसाद ने। क्या तुम paani पर कोई kavita या गाना जानते हो? कक्षा में सुनाओ। kavita में paani से जुड़ी कौन-कौन सी आवाज़ों की बात की गई है? कुछ आवाज़ें तुम भी बताओ। कवि ने क्या कहा है? paani कहाँ-कहाँ है? दिए गए कामों में paani की ज़रूरत पर सही का निशान लगाओ। खेलने में, गाना गाने में, चाय बनाने में, आटा गूंथने में, लिखने में, नाव चलाने में, चित्र बनाने में, पौधों को उगाने में, पंखा चलाने में। ऐसे चार काम लिखो जो तुम paani के बिना कर सकते हो और जो तुम paani के बिना नहीं कर सकते हो। किसके लिए कितना paani? इन कामों में सबसे ज़्यादा paani जिसमें लगता है उसे सबसे पहले लिखो, बाकी को ज़्यादा से कम के क्रम में लिखो। काम है नहाने में, पीने में, घर धोने में, खेत में paani देने में और आटा गूंधने में। कहाँ से मिलता है paani? तुमने kavita में नदी, jharne, talaab और कुएँ के बारे में सुना। इनसे हमें paani मिलता है। तुम paani कहाँ-कहाँ से लाते हो? तुम्हारे घर में या घर के पास इनमें से जो जो हैं उन पर गोले का निशान लगाओ। झील, कुआँ, talaab, झरना, सागर, नदी, नहर, ट्यूबवेल, नल, नलकूप, टाँका, गर्म सोता। क्या तुमने कभी ज़मीन में से गर्म पानी निकलते देखा है? कहाँ? क्या तुम्हारे गाँव या शहर में कोई नदी बहती है? यदि हाँ तो उसका नाम क्या है? क्या तुम कुछ नदियों के नाम जानते हो? उनके नाम लिखो। तुम्हारे घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? क्या पानी लाने घर से दूर जाना पड़ता है? पानी लाने में कितना समय लगता है? क्या आसपास के सभी लोग वहीं से पानी लेते हैं? पानी को भर कर रखने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तुम्हारे घर के लिए पानी भरने का काम कौन-कौन करते हैं? क्या ऐसे भी कुछ लोग हैं जिन्हें वहाँ से पानी भरने नहीं दिया जाता? इनमें से उन चित्रों में तुम रंग भरो जिनमें तुम पानी भर कर रखते हो। बाल्टी, लोटा, जग, मटका, कलसा, तेल का डिब्बा। तुम्हारे घर में यदि किन्हीं और चीज़ों में पानी भरकर रखा जाता है तो कॉपी में उनका चित्र बनाओ और उनका नाम भी लिखो। चित्र में दिए गए सभी बर्तनों में यदि ऊपर तक पानी भरा हो तो किस बर्तन में सबसे कम पानी होगा और किस बर्तन में सबसे ज़्यादा पानी होगा? ये बात तुम कैसे बता सकते हो? छुटकी चकराई। हिरेन और छुटकी को बहुत गर्मी लग रही थी। अंकल ने कहा, रुको, मैं तुम्हें आम का पन्ना देता हूँ। उन्होंने दो स्टील के गिलास भरकर बच्चों को पकड़ाए। पर छुटकी ने जिद पकड़ी, मुझे तो कांच के गिलास में ही पीने में मज़ा आता है। अंकल ने पन्ना एक कांच के गिलास में पलट दिया। पर नहीं, छुटकी फिर भी नहीं मानी। बोली, अंकल, आपने मुझे तो कम दिया है। तुम्हें क्या लगता है, क्या छुटकी के गिलास में कम पन्ना था? अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का तीसरा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.